हेलो बच्चों, मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं पाठ 7 Sahasi Saloni की बुक की एक्सरसाइजेस। पहले है मौखिक प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। ये प्रश्न हम कॉपी में करेंगे जो मैं नेक्स्ट वीडियो में सेंड करूंगी। उसके बाद है लिखित प्रश्न। पहला है सही उत्तर के सामने चिन्ह लगाओ। का है सलोनी को क्या करना अच्छा लगता था? आपने पाठ में पढ़ा था सलोनी को मूर्तियां रंगना बहुत अच्छा लगता था, तो इसका सही आंसर होगा मूर्तियां रंगना। गांव में अधिकतर कौन लोग रहते थे? कौन लोग रहते थे अधिकतर? दस्तकार, फिल्मकार या संगीतकार? दस्तकार, जो हाथ से काम करते हैं उन्हें दस्तकार कहते हैं। ग है सलोनी को मूर्तियां लेकर शहर क्यों जाना पड़-, पड़ा? क्यों गई थी वो मूर्तियां लेकर? क्योंकि उसकी माँ की तबीयत ठीक नहीं थी। तो हमारे पास ऑप्शन है उसे शहर देखना था, उसे भूत का पता लगाना था, उसकी माँ की तबीयत ठीक ना थी। तो सही आंसर होगा उसकी माँ की तबीयत ठीक ना थी, तीसरा वाला ऑप्शन। अगला है गांव वाले कैसे व्यक्ति थे? निडर थे, समझदार थे या अंधविश्वासी थे? तो गांव वाले अंधविश्वासी थे। क्यों थे अंधविश्वासी? क्योंकि वो भूतों पर विश्वास करते थे। आगे है सोचो और लिखो। इस कहानी का कोई और शीर्षक लिखो। ये शीर्षक तुमने क्यों रखा है? ये आपको कॉपी में नहीं करना है, बस आपको इसका कमेंट बॉक्स में आंसर दे देना है कि आप इसका और कौन सा शीर्षक रखना चाहते हो। अगला है समझो और लिखो। पहला हमें करके दिया गया है बंदर बंदर। बंदर में यहाँ पे बिंदी लगी हुई है और यहाँ पे आधा ना लिखा है। इसका मतलब है कि हम बंदर को ऐसे भी लिख सकते हैं। इसी तरह से आनंद, आनंद में भी ऊपर बिंदी लगी है और इसमें हम आधा ना लगा के इस तरह से लिख सकते हैं। मंदिर में भी ऊपर बिंदी लगी है, मंदिर में हम आधा ना लगा के ऐसे लिख सकते हैं। अंत में हम आधा ना ता पे लगा देंगे तो ये अंत बन जाएगा। इसी तरह से इस तरफ दिया हुआ है घंटा, घंटा में यहाँ पे णा लगा हुआ है, आधा णा। इसी तरह से हम पंडित का शब्द बना लेंगे, कंठ, डंडा। आगे है समझो और बोल बोल कर पढ़ो। यहाँ पे आपको दिया है आधा पा और ता, इनसे आपको शब्द बनाने हैं। कौन कौन से शब्द हैं? सप्ताह, तृप्त, लिप्त, सभी में आधा पा और ता है। इनसे अगर आप और शब्द बना सकते हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए। उसके बाद है आधा श और ट, इससे कौन कौन से शब्द बन सकते हैं? स्पष्ट, कष्ट, सृष्टि। इनके अलावा अगर आपके पास और शब्द आप बना सकते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए।
वाक्य के खाली स्थान के लिए सही शब्द के सामने चिन्ह लगाओ और लिखो। यानी कि आपको दो दो ऑप्शन दिए हुए हैं, उसमें से आपको एक चुनना है और उसको खाली स्थान पे फिल करना है। का है जोकर को देखकर बच्चे डैश पड़े। अब हंस होगा, हंस होगा या हंस होगा? हंस नहीं होता, हंस तो एक पक्षी का नाम है और यहाँ पे आएगा हंस। हंस मतलब हंसना, तो हंस पड़े, इसमें चंद्रबिंदी लगती है, तो सही ऑप्शन होगा हंस पड़े। खा है अचानक आसमान में काली घटा छा गई या घंटा छा गई? घंटा तो जो चैप्टर में था, घंटी उसको घंटा बोलते हैं, और घटा छा गई यानी बादल छा गए, काली काले बादल छा गए, तो यहाँ पे आएगा घटा, इसमें बिंदी नहीं लगेगी, तो सही ऑप्शन होगा ये वाला घटा। ग है आप कहाँ घू कहाँ घूमने जा रहे हैं या कहाँ घूमने जा रहे हैं, इसमें थोड़ी सी आ की आवाज़ आ रही है तो इसमें चंद्र बिंदी लगेगी, तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ये वाला ऑप्शन सही होगा, और इसमें लिखेंगे आप कहाँ जा रहे हैं। घा है लंगूर की पूंछ होगा या पूंछ होगा? पूंछ में हमेशा चंद्रबिंदी आती है, इसलिए ये वाला ऑप्शन सही होगा। लंगूर की पूंछ लंबी होती है। अब है उल्टे अर्थ वाले शब्द चुनकर लिखो। अब इन शब्दों से आपको उल्टे अर्थ वाले शब्द इसमें से ढूंढकर लिखने हैं। कठिनाई का मतलब मुश्किल होता है, तो मुश्किल का उल्टा क्या होगा? कोई भी काम आसानी से हो जाए तो उसे उसका उल्टा कहेंगे, तो इसके लिए हम शब्द यूज करेंगे सरलता। अगला है बढ़ना। बढ़ना का उल्टा होगा घटना। थोड़ा, थोड़ा यानी कि कम, ये मैंने गलत लिख दिया है, इसका होगा अधिक, ठीक है, यहाँ पे आएगा अधिक। फिर है निडर। निडर का होता है जो किसी से ना डरे, और डरपोक जो सबसे डरता है उसे डरपोक कहते हैं। फिर है अगला। अगला यानी आगे वाला, और उसके बाद क्या होगा, उसका उल्टा क्या होगा, पिछला। बाहर का उल्टा क्या होगा, अंदर। इन्हें क्या कहते हैं लिखो। हाथ के काम करने वाला, हाथ से काम करने वाले को क्या कहते हैं, दस्तकार। मूर्ति बनाने वाला, मूर्ति बनाने वाले को क्या कहते हैं, मूर्तिकार। मिट्टी के बर्तन बनाने वाला उसे कहते हैं कुम्हार, और जो डरता ना हो उसे कहते हैं निडर। अगला है अब करने की बारी। सलोनी या गांव वालों में से तुम्हें कौन और क्यों, अपने साथियों को बताओ। आपको इस कहानी में कौन अच्छा लगा, सलोनी या गांव वाले, उसके बारे में आपको बताना है। इसे भी कॉपी में नहीं करना है, या आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं।
आप, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि क्या आप लोग भूत से डरते हैं। अपने साथ बीती कोई ऐसी घटना सुनाओ जब तुम डर गए हो, और कभी अगर आपको डर लगा हो तो ऐसी कोई घटना आपको बतानी है। ग है बाल पत्रिकाओं से साहसी बच्चों की कहानियां पढ़ो और कक्षा में सुनाओ। और आपको कुछ और कहानियां पढ़नी है जो साहसी बच्चों के ऊपर हो। क्या सचमुच भूत होते हैं? कक्षा में चर्चा करो और आपको इसका भी आंसर करना है कि क्या सचमुच भूत होते हैं। तो यहाँ पे एक्सरसाइज हो जाती है ख़त्म और क्वेश्चन आंसर हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.